प्राइम नंबर किसे कहते हैं अभी हम सीखेंगे। दोस्तों, एक ऐसी संख्या जो केवल एक व खुद से विभाज्य हो। इसका मतलब क्या है दोस्तों, एक ऐसी संख्या जो केवल क्या हो, एक व खुद से विभाज्य हो। जैसे हम बात करेंगे एक से, जैसे हम दस तक संख्या लिखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। देखिए एक आपका प्राइम नंबर नहीं, ये आपको याद रखना है। दो से हम चेकिंग करना शुरू करते हैं। दो आपका एक से विभाज्य है कितनी बार? दो बार। दो आपका दो से विभाज्य है कितनी बार? एक बार। ठीक है, अब तीन की बात करें तो तीन आपका एक से विभाज्य है तीन बार, तीन आपका तीन से विभाज्य है एक बार। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि दो केवल और केवल, केवल और केवल, यहाँ ऐसे भी लिख सकते हैं, केवल और केवल एक से विभाज्य है और दो से विभाज्य है। इसके अलावा ये किसी भी संख्या से भी विभाज्य नहीं है। दो यानी एक व खुद के अलावा किसी भी संख्या से विभाज्य नहीं है। ठीक है, <clears throat> तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे आपका दो एक प्राइम नंबर है। अब तीन की बात करें तो ये भी सेम ही है, ये भी एक प्राइम नंबर है। चार की बात कर लेते हैं, देखिए चार आपका एक से विभाज्य है चार बार, चार आपका दो से विभाज्य है दो बार, चार आपका चार से विभाज्य है एक बार। तो यहाँ पर आपने देखा कि जो चार है वो एक से विभाज्य, ठीक है, खुद से विभाज्य, इसके अलावा दो से भी विभाज्य है। इसका मतलब क्या हुआ, चार आपका प्राइम नंबर नहीं है। सिमिलरली हमने चेक किया पाँच के साथ, तो ये आपका एक प्राइम नंबर है। छः के साथ यदि देखें तो छः आपका दो से भी डिविजिबल है, तीन से भी डिविजिबल है, यानी एक व खुद के अलावा किसी अन्य संख्या से भी डिविजिबल है। इसका मतलब ये भी आपका एक प्राइम नंबर नहीं है। इसकी बात करें तो सात आपका एक से डिविजिबल है, सात आपका खुद से भी डिविजिबल है, इसके अलावा ये किसी भी संख्या से डिविजिबल नहीं है, मतलब ये आपका एक प्राइम नंबर है। आठ की बात करें तो आठ आपका दो से विभाज्य है, ठीक है, और चार से भी विभाज्य है, यानी आठ आपका यहाँ पर एक प्राइम नंबर नहीं है। तीन नौ आपका तीन से विभाज्य, आप देख सकते हैं। तीन का जब आप भाग देते हैं नौ में तो कितनी बार जाता है? तीन बार। एक से विभाज्य है, खुद से विभाज्य है, इसके अलावा तीन से भी विभाज्य है, तो मतलब ये भी आपका प्राइम नंबर नहीं। दस की बात करें तो ये आपका दो से विभाज्य है, पाँच से विभाज्य है, मतलब ये भी प्राइम नंबर नहीं है। तो हमें यहाँ पे प्राइम नंबर कितने मिले? देखिए प्राइम नंबर एक तो दो मिल गया, एक तीन, एक पाँच और एक सात। तो इस प्रकार से ये हमारे प्राइम नंबर आ जाते हैं। धन्यवाद।